गुड बॉनिंग फ्रेंट्स आर्टिकल 125 सेलरी एटीसी और जज्ज मतलब एटीसी में क्या उनके लाउंसेज और प्रिविलेज वेगरा वो सब आ जाएंगे एक तेयरी पार्ट में क्या लिखा गया है मतलब क्या बोला गया है जो हमारे सुप्रेम कोट के जज्ज है उनकी जो सेलरी है उसमें कम या जदा करनी पड़े रिसाइड की जाएगे वो उसमें बदलाओ की जाएंगे वो हमारे प्रियॉ програм होंगे तब ही वो बदलाओ होंगी उसके बाद क्या बोला गया, until provision in that behalf is so made, such salary as the specified in the second stool, और जब तक कोई low से change, कोई act बन के नहीं आता, low pass होगे, तब तक उनकी जो salary, वो second stool में जिस हिसाब से बताएगी है, उसके हिसाब से उनको दी जाएगी, Every judge shall be entitled to such privilege and allowance and such right in respect to leave of absence and the pension as may from time to time be determined by under law made by parliament until so determined to such privilege, allowances and right as are specified in the second stool, मतलब क्या बोली गई, कि जो भी every judge, कोई भी जो judge है ना Supreme Court का, जो judge है, यह High Court के जो judge है, लेकिन इसमें Supreme Court की बात हो रही, लेकिन हम Supreme Court का ही देखिए, तो उनके जो विशेश अधिकार हैं, उनके जो भत्ता हैं, उनके allowances हैं, privilege हैं, उनके right to leave, जो छुटी, मतलब उनके जो भी बदलाओ करना है, तो उसके लिए Parliament law bill लेकिया आएगी, और उसके हिसाब से उनका change किया जाएगा, बाकि तब तक second schedule में जो बताया गया, उसके हिसाब से, उनको salary allowance वगरा दिये जाएगे, उसके बाद, provided that, neither the privilege nor allowances of a judge, nor his right to respect of the leave of absence, pension shall be varied to his disadvantage after his appointment. इसमें यही बोला गया, कि जो उनके allowances हैं, और जो salaries हैं, या pension है, या जो उनके भद्ता छुटियां हैं, वो सब decide होने के बाद, ऐसा नहीं हो अपने duty पे जाने, जब वो appoint की जाएगे, तो उनमें कोई बदलाओ नहीं किया जाएगा, तो यह बात बोलाओ यहाँ पे, तो यह था article 122, thank you for watching this video, have a nice day guys